आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hi everyone, the question is polyatomic molecule has three translational, three rotational degrees of freedom. The molar specific heat ratio gamma is Cp by Cv for this gases. Okay, so बच्चों इन दिस क्वेश्चन देखो हमें क्या गिवन है कि यहाँ पे हमें polyatomic molecule of a gas दे रखे हैं और उनमें क्या है कि जो three translational degree of freedom है और three rotational degrees of freedom है। तो यहाँ पे हमें देखना है कि जो मोलर specific heat ratio होता है गामा सीपी बाई सीवी का इस गैस के लिए क्या होगा, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे गैस कैसी है हमारी, Polyatomic है, ठीक है, Polyatomic गैस है। और इसमें जो डिग्रीज ऑफ freedom है बच्चों वो कैसी दे रखी है कि थ्री जो है वो translational है और थ्री यहाँ पे हमारे रोटेशनल है। तो यहाँ से बच्चों हमारे जो टोटल डिग्री ऑफ freedom आ जाएंगे वो कितने आ जाएंगे, टोटल डिग्री ऑफ freedom. तो यहाँ से हमारी जो टोटल डिग्री ऑफ freedom हो जाएंगे बच्चों वो हो जाएंगे सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से हमें पता चल गया अपनी टोटल डिग्री ऑफ freedom. तो हमें देखना है यहाँ पे गामा, गामा जो होता है वो रेशियो होता है सीपी बाई सीवी का, और सीपी क्या होता है, सीपी होता है molar specific heat at constant pressure, और सीवी क्या होता है, सीवी होता है molar specific heat at constant volume. Okay, so यहाँ से बच्चों हमारा जो सीवी है, CV molar specific heat at constant volume in terms of degree of freedom, इसका फॉर्मूला होता है हाफ इंटू एफ आर के इक्वल, ठीक है। और आर होता है यहाँ पे हमारा गैस कांस्टेंट, तो यहाँ से बच्चों हमारा वन बाई टू और एफ की वैल्यू यहाँ से सिक्स यूज करेंगे इंटू में आर, तो सी वी की वैल्यू आ जाती है यहाँ से हमारी थ्री आर के इक्वल, ठीक है। इसको बोलते हैं इक्वेशन फर्स्ट। ओके, अब नाउ हमें यहाँ पे देखना है सीपी। तो एज वी नो दैट जो हमारा मेयर्स फॉर्मूला होता है उसका यूज करेंगे CP minus CV is equal to R, तो सीपी की वैल्यू आ जाती है आर प्लस सी वी के इक्वल। तो यहाँ से आर फर्स्ट इक्वेशन यूज करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री आर. तो यहाँ से बच्चों हमारा जो सीपी है इसकी वैल्यू आ जाती है फोर आर के इक्वल। ये हो गया यहाँ पे हमारा इक्वेशन नंबर सेकंड। तो यहाँ से बच्चों हमें देखना था कि रेशियो क्या होगा, तो गामा इज इक्वल टू होता है सीपी बाई सीवी। तो सेकंड इक्वेशन जो है हमारा और फर्स्ट है उनको आपस में डिवाइड कर देंगे सेकंड इक्वेशन को फर्स्ट से, तो ये आ जाएगा four R divided by three R. तो आर से आर यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा, और जो कि गामा है जो कि हमसे पूछा था कि सीपी बाई सीवी जो है इसका रेशियो किसके इक्वल आएगा, फोर बाई थ्री। ओके, तो यहाँ से हमें गामा ही कैलकुलेट करना था कि गामा की वैल्यू क्या होगी, तो गामा की वैल्यू आती है फोर बाई थ्री। सो बच्चों this is the required solution for this question. I hope you like this video and thank you so much for watching.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।